Class twelfth subject physics के चैप्टर ELECTRIC CHARGE AND FIELD में जो टॉपिक अब हम पढ़ने वाले हैं वो है application of Gauss's law. Gauss's law की एप्लीकेशन में अभी हम पढ़ने वाले हैं electric field due to an infinitely long straight wire. जैसा कि हम जान चुके हैं Gauss's Law को हम वहाँ यूज़ करते हैं जहाँ पर सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का इस्तेमाल करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो या फिर जहाँ पर सुपरपोजिशन प्रिंसिपल यूज़ नहीं हो पा रहा हो। तो यहाँ पर एक Straight Wire है जैसा कि टॉपिक में लिखा हुआ है, और वो Infinitely Long है। यही कारण है कि यहाँ पर हम कूलाम्स लॉ को आसानी से नहीं लगा पाएंगे। तो पहले हम एक Straight Wire बनाकर उस पर हम चार्ज अज्यूम करते हैं जिससे कि बाकी की चीज़ें समझ पाएँ। हमने एक स्ट्रेट लाइन बनाई है, इस पर हम पॉजिटिव चार्ज मान लेते हैं। जब इस तरह का केस हमारे सामने हो तो यहाँ पर हम टोटल चार्ज को क्यों नहीं मान सकते हैं, क्योंकि अगर हमने छोटे से पोर्शन पर भी कोई चार्ज दिया तो इनफाइनाइट डायमेंशन पर वो चार्ज जब स्प्रेड होगा तो वो इनफाइनाइट चार्ज हो जाएगा। तो ऐसी केस में हम लीनियर चार्ज डेंसिटी या सरफेस चार्ज डेंसिटी या वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी जैसी चीज़ों को डिफाइन करते हैं जो कि हम पहले पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर हम मानते हैं लीनियर चार्ज डेंसिटी, और लीनियर चार्ज डेंसिटी हम जानते हैं इसको लैम्डा से रिप्रेजेंट किया जाता है और ये रिप्रेजेंट करता है यूनिट लेंथ का चार्ज, क्योंकि इनफाइनाइट लेंथ के इस वायर में हम कोई स्पेसिफिक लेंथ ज़रूर मानेंगे। तो ऐसे केस में उस स्पेसिफिक लेंथ के वायर का चार्ज निकालने के लिए हमें लीनियर चार्ज डेंसिटी की ज़रूरत पड़ती है। अब यहाँ पर हमारे पास एक ऑब्जर्वेशन पॉइंट होना चाहिए जहाँ पर हमें Electric Field निकालना हो। ये ऑब्जर्वेशन पॉइंट आमतौर पर हमें डेरिवेशन में या क्वेश्चन में दिया जाता है। तो यहाँ पर वो ऑब्जर्वेशन पॉइंट है P, और इस पॉइंट की इस वायर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है R। P वो पॉइंट है जहाँ पर हमें Electric Field कैलकुलेट करना है। अब जब हम ये जान चुके हैं कि यहाँ पर हमें गॉस लॉ का इस्तेमाल करना है तो एक बार हम गॉस लॉ को नोट भी कर लेते हैं। गॉस लॉ है E dot ds in integration over closed surface is equal to Q enclosed upon epsilon naught. इस एक्सप्रेशन के इस डॉट प्रोडक्ट को हम सॉल्व करें तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। Integration over close surface E D S cos of theta is equal to Q enclosed upon epsilon naught. अब हम गॉस थ्योरम को यूज़ करने का जो तरीका है उसके अकॉर्डिंग बाकी का काम करते जाते हैं। पहले हमें यहाँ पर एक एनक्लोज्ड सरफेस चाहिए होगी जो इस P point से पास हो रही हो। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, अगर हमारे पास कोई वायर होता और उस वायर को हम एनक्लोज करना चाहते तो हमारे पास उसको एनक्लोज करने के बहुत सारे तरीके हैं। उन तरीकों को एक बार समझते हैं। हम यहाँ देख सकते हैं पहले वाले डायग्राम में यहाँ पर हमने एक सिलेंडर माना हुआ है और उस सिलेंडर को उस वायर के चारों तरफ बना दिया है। तो इस केस में इस सिलेंडर को चारों तरफ से बंद कर दिया जाए तो ये एक एनक्लोज सरफेस होगा और वायर उसके अंदर बंद है। दूसरा केस देखते हैं, इस वायर को हमने एक क्यूबॉइड में बंद कर दिया है जिसको हम पैरेलल पाइप बोलते हैं। यहाँ पर इसको हमने एक बंद कर दिया है और वायर इसके अंदर है, तो ये भी एक तरीका है। इसी तरह से हम वायर के चारों तरफ एक स्फेयर बना सकते थे बॉल की शेप का, और उस स्फेयर में भी उस वायर को बंद कर सकते थे। और इसके अलावा हम और भी चीज़ें देख सकते हैं, जैसे कि एक पिरामिड टाइप का कोन बना सकते थे और वायर को उसमें भी बंद कर सकते थे। हमारे पास काफ़ी सारे तरीके हैं, लेकिन हम एनक्लोज करने के लिए जो सरफेस लेंगे वो सरफेस किस तरह की लेंगे? क्या सरफेस नंबर वन बेटर है या सरफेस नंबर टू बेटर है या थ्री बेटर है या फोर बेटर है? यहाँ हम देखते हैं, हमें मालूम होनी चाहिए उस सरफेस का एरिया। तो हम देखते हैं कि हमें सिलेंडर का एरिया भी मालूम है, क्यूबॉइड का भी मालूम है, स्फेयर का भी मालूम है और कोन का भी मालूम है। लेकिन उसके साथ हमें चाहिए एंगल, यानी कि उस सरफेस पर Electric Field के साथ जो एंगल बनेगा वो एंगल भी हमें मालूम होना चाहिए। तो एक बार पहले इस वायर का हम Electric Field बनाते हैं और Electric Field बनाने के बाद इन सरफेस के बारे में एक बार फिर से विचार करेंगे और तब सोचेंगे कि इनमें से कौन सी सरफेस हमारे लिए बेटर है और वो आसान सॉल्यूशन हो। हम जानते हैं पॉजिटिव चार्ज की वजह से जो फील्ड लाइन होगी वो हमेशा आउटवर्ड डायरेक्शन में होंगी, तो इस तरह से हम इसकी Electric Field लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। ये वायर इनफाइनाइट लेंथ का है, इसलिए इस कॉर्नर पर किसी तरह की फील्ड लाइन हम नहीं बनाएंगे, क्योंकि हमने इस डायग्राम को बना नहीं रखा, लेकिन अगर ये होता तो ये वायर आगे तक चलता हुआ जाता, इसलिए हम कॉर्नर वाली फील्ड लाइन नहीं बनाएंगे, लेकिन हम ऊपर नीचे की, साइड की, आगे पीछे की ये सारी फील्ड लाइन ज़रूर बनाएंगे। अब हम एक बार इस डायग्राम के इसके साइड व्यू से भी देखते हैं। अगर हम ऑब्जर्वर होते और हम यहाँ से देख रहे होते तो उस केस में ये वायर कैसा नज़र आता, इसको देखते हैं। तो उसका एक डायग्राम मैं अलग से बनाता हूँ। जब हम राइट हैंड साइड से देखते तो वायर का ये वाला पोर्शन हमें एक पॉइंट की तरह दिखाई देता। तो सामने मैंने एक यहाँ पॉइंट ड्रॉ कर दिया है।
अब इसकी जो बाकी Electric Field लाइन होगी वो इस तरह से दिखाई देंगी। ऊपर की फील्ड लाइन ये हो गई, नीचे वाली फील्ड लाइन ये हो जाएगी, बाकी साइड की फील्ड लाइन ये है। तो इस तरह से उस वायर के चारों तरफ डिफरेंट फील्ड लाइंस हमें इस तरह से दिखाई देंगी। तो ये है इस वायर का साइड व्यू। अब हम सोच के देखते हैं, अगर इस वायर को एक सिलेंडर में या एक स्फेयर में बंद करते तो क्या हम ये थीटा आसानी से निकाल पाते हैं या नहीं। सबसे पहले सोचते हैं सिलेंडर के लिए। तो सिलेंडर को भी साइड से देखते तो इस तरह से हमें सिलेंडर नज़र आता और सारी Electric Field लाइन सिलेंडर को क्रॉस करते हुए बाहर निकलती। तो यहाँ पर अगर ये सिलेंडर का सरफेस होता तो इस सरफेस का नॉर्मल भी आउटवर्ड होता और Electric Field भी आउटवर्ड है, तो इस केस में थीटा जीरो होता। अगर हम यहाँ एरिया निकालते तो इस केस में आउटवर्ड नॉर्मल ये होता और Electric Field लाइन भी ये होती और यहाँ पर भी थीटा जीरो होता। अगर हम सिलेंडर का सरफेस यहाँ मानते तो नॉर्मल लेफ्ट हैंड साइड होता, Electric Field भी लेफ्ट में है और थीटा जीरो होता। तो हम कह सकते हैं सिलेंडर ऐसा केस है, इस केस का अगर एक एनक्लोज सरफेस मान ली जाए तो हम हर जगह उसके लिए थीटा पता लगा सकते हैं और ज़्यादातर जगह तो थीटा जीरो ही है। और अगर ये सिलेंडर नहीं होता, क्यूबॉइड होता या ये स्फेयर होता, तो उस केस में थीटा निकालने में हर जगह प्रॉब्लम आती। हम यहाँ क्यूबॉइड भी अज्यूम करके देख लेते हैं और उसमें देखते हैं कि हमें थीटा निकालने में कोई प्रॉब्लम आती है या नहीं आती। यहाँ पर हमने फिर से इस वायर का साइड व्यू शो किया हुआ है। अब हम मानते हैं कि इस वायर को एक क्यूबॉइड के अंदर बंद कर दिया जाता तो किस तरह की सिचुएशन होती है। तो देखिए, साइड से देखने पर वो क्यूब हमें एक रेक्टेंगल जैसा दिखाई देता और बाकी सारा व्यू जो है उसके पीछे की तरफ इस तरह से होता। ये हमारा साइड व्यू है। अब हम देख सकते हैं अगर हमने इस पॉइंट को एरिया एलिमेंट माना है तो Electric Field की डायरेक्शन भी ऊपर है और एरिया की डायरेक्शन भी ऊपर है, तो थीटा इक्वल टू जीरो होगा। लेकिन अगर हमने यहाँ माना है एरिया एलिमेंट, उस केस में एरिया का नॉर्मल ऊपर होता लेकिन Electric Field की डायरेक्शन कहीं राइट की तरफ है, तो यहाँ पर जो एंगल होता वो कोई अलग एंगल होता जो हमें मेज़र करना पड़ता। इसी तरह से इस पॉइंट पर मानते तो नॉर्मल यहाँ ऊपर होता, Electric Field की डायरेक्शन लेफ्ट में होती, तो ये एक हमें नया एंगल मिल जाता, that is theta two. इसी तरह से अगर इस पॉइंट पर मानते तो नॉर्मल होता राइट हैंड साइड में और Electric Field होता नीचे की तरफ और एक नया एंगल हमें मेज़र करना पड़ता थीटा थ्री। तो हम देख सकते हैं अगर हम क्यूबॉइड जैसा कोई सरफेस माने और उसके अंदर इस वायर को बंद करते यानी एनक्लोज करते तो थीटा की इतनी सारी वैल्यूज़ आती कि हम थीटा कैलकुलेट ही नहीं कर पाते और तब ऐसे केस में कॉस थीटा की कैलकुलेशन मुश्किल हो जाती।
इसी वजह से हम हमेशा ऐसी सरफेस एज्यूम करते हैं जिसके लिए एरिया निकालना आसान हो और जिसका थीटा निकालना भी आसान हो। तो फाइनली जो सरफेस हम यहाँ पर लेने वाले हैं वो है एक सिलेंडर। हम इस वायर को एक सिलेंडर के अंदर एनक्लोज करके अपना डेरिवेशन आगे करते हैं। तो हम इस वायर को एक सिलेंडर के अंदर एनक्लोज कर देते हैं कुछ इस तरह से। समझने के लिए मैं इस डायग्राम का साइड व्यू भी बना देता हूँ। अगर ऑब्जर्वर यहाँ होता और इस पॉइंट को साइड व्यू में बनाते तो कुछ इस तरह से बनता। ये पॉइंट बना लिया मैंने यहाँ पर और इसके चारों तरफ का जो Electric Field होगा वो इस तरह से बनता। ये ऊपर की तरफ Electric Field, ये नीचे की तरफ। हमारे ऊपर वाले डायग्राम में सिर्फ ये दो ही Electric Field हैं जो हमें ऑब्जर्व होंगे, लेकिन साइड से देखने पर हमें सारी Electric Field लाइन नज़र आती। तो ये साइड व्यू हो गया और इसके चारों तरफ जब हम सिलेंडर मानेंगे तो इस तरह से हमें सिलेंडर नज़र आएगा। तो this is side view of this wire. अब हम एक बार Gauss's Law को फिर से लिखते हैं। Gauss's law is equal to E dot D S in enclosed area is equal to Q enclosed upon epsilon naught. अगर इस डॉट प्रोडक्ट को हम ओपन कर देते हैं तो ये होगा integration E D S cos theta is equal to Q enclosed upon epsilon naught. यहाँ हम देख सकते हैं इस सिलेंडर की तीन अलग-अलग सरफेस हैं। सबसे पहले ये सरफेस नंबर वन, ऊपर की जो सरफेस है उसको टू नाम दे देते हैं और साइड वाली सरफेस को हम थ्री नाम दे देते हैं। अगर हम सरफेस नंबर वन की बात करते हैं तो सरफेस नंबर वन पर अगर कोई भी छोटा सा एरिया एलिमेंट मानेंगे तो उस एरिया एलिमेंट के लिए नॉर्मल जो होगा वो बाहर की तरफ होगा और इसी एरिया एलिमेंट पर Electric Field जो होगा वो ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ होगा या बाहर की तरफ या अंदर की तरफ होगा। तो हम देख सकते हैं एरिया और Electric Field के बीच का एंगल यहाँ पर 90 डिग्री है। इसी तरह से अगर सरफेस नंबर थ्री की बात करते हैं, यहाँ पर भी कोई छोटा सा एरिया एलिमेंट माना तो उस एरिया वेक्टर की डायरेक्शन राइट हैंड साइड में होगी और Electric Field की डायरेक्शन वो अपवर्ड या डाउनवर्ड होगी। तो इस तरह से यहाँ पर भी Electric Field और एरिया के बीच का एंगल वो थीटा इक्वल टू 90 डिग्री होगा। लेकिन हम इस सेकंड सरफेस के किसी भी हिस्से की बात करेंगे तो वहाँ पर हम जानते हैं थीटा इक्वल टू 0 डिग्री होगा और इसको समझने के लिए हम साइड व्यू वाले डायग्राम में आते हैं।
यहाँ पर किसी भी जगह पर कोई छोटा सा एरिया एलिमेंट माना तो Electric Field की डायरेक्शन और एरिया वेक्टर की डायरेक्शन दोनों पैरेलल हैं, इस वजह से थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री होगी। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास तीन डिफरेंट तरह के एरिया हैं। तो बेटर होगा कि हम इस इंटीग्रेशन को तीन अलग-अलग इंटीग्रेशन में ब्रेक कर लें। तो पहला इंटीग्रेशन होगा E D S cos theta, this is for surface number one. और ध्यान रखिए ये सरफेस तो सिर्फ एक सर्कल जैसी है, तो ये कोई क्लोज सरफेस नहीं है, इसलिए जो क्लोज सरफेस के लिए ये जो सर्कल बनाते हैं इंटीग्रेशन पर, उसको अब हमें बनाने की ज़रूरत नहीं है। फिर हम लेते हैं सरफेस नंबर टू, उसके लिए E D S cos theta. फिर हम लेते हैं surface number three, again E D S cos theta and is equal to Q enclosed upon epsilon naught. अब हम बात करते हैं क्यू एनक्लोज्ड कैसे निकालें। उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी इस सिलेंडर की लेंथ कितनी है। तो हम यहाँ ये भी मान लेते हैं इस सिलेंडर की लेंथ मान लिया कैपिटल एल है। ये हम जानते हैं यूनिट लेंथ का चार्ज है lambda, unit length means one metre. तो वन मीटर का चार्ज अगर लैम्डा है तो एल मीटर का चार्ज होगा लैम्डा इंटू एल। तो this is total charge जो कि इस सिलेंडर के अंदर वाले वायर पर है। तो यहाँ पर टोटल चार्ज की जगह हम लिखेंगे लैम्डा इंटू एल। तो इस तरह से लीनियर चार्ज डेंसिटी से हम क्यू एनक्लोज्ड भी पता लगा सकते हैं। अब हम इंटीग्रेशन के एक एक पार्ट को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देखते हैं एरिया नंबर वन के लिए थीटा की वैल्यू हम जानते हैं 90 डिग्री है, इसलिए पहला एक्सप्रेशन जीरो हो जाएगा। थर्ड एक्सप्रेशन पर आते हैं, इस केस में भी थीटा की वैल्यू 90 डिग्री है, कॉस 90 जीरो होता है, तो ये एक्सप्रेशन भी जीरो हो जाएगा। अब बचता है सिर्फ बीच का एक्सप्रेशन। बीच के एक्सप्रेशन में integration of E into D S और थीटा is zero, ये हम पहले से जानते हैं कि इस केस में थीटा जीरो है और कॉस जीरो वन होता है, तो एक्सप्रेशन हो जाएगा E D S and that is equal to lambda L upon epsilon naught. अब हमें ये इंटीग्रेशन सॉल्व करना है। ई Electric Field है, integration of D S, this is area of curve surface, जो बीच में एरिया नंबर टू बचा हुआ है जो कि कर्व सरफेस है, उसका एरिया हमें यहाँ पर सब्सटीट्यूट करना है। तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एस में हमें सिर्फ कर्व सरफेस का एरिया चाहिए, और ये हम जानते हैं इस तरह का कोई सिलेंडर हो जिसकी सेंटर से सरफेस तक की डिस्टेंस are हो और उसकी लेंथ अगर एल है तो उसका कर्व सरफेस होता है टू पाई आर एल। तो इस एरिया को हम इंटीग्रेशन ऑफ डी एस की जगह सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो ये एक्सप्रेशन होगा E into two pi R L is equal to lambda L upon epsilon naught. तो यहाँ से Electric Field की वैल्यू होगी E इक्वल टू लैम्डा। हम देखते हैं ये जो L है वो दोनों आपस में कैंसिल हो गए और हमारे पास जो एक्सप्रेशन बचेगा वो होगा two pi epsilon naught into R. अब हम एक बार थोड़ा सा री एनालिसिस करते हैं। यहाँ पर ऐसी कौन-कौन सी क्वांटिटी थी जो हमने सिर्फ अज्यूम की थी, जो हमें डेरिवेशन में स्टार्टिंग से नहीं दी जाती। तो सबसे पहली बात हमने अज्यूम किया था क्लोज सरफेस, ये हमारी इच्छा पर डिपेंड था जो हमने सिलेंडर लिया था। फिर हमने लेंथ एल को अपनी तरफ से अज्यूम किया था जो सिलेंडर की लेंथ थी। अब हम देखते हैं फाइनल एक्सप्रेशन जो आया है उसमें कहीं कुछ नहीं पता चल रहा है कि क्लोज सरफेस किस शेप की थी। इससे हम कह सकते हैं गॉस थ्योरम में सरफेस चाहे कैसी भी हो उस सरफेस से रिजल्ट पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बस फ़र्क पड़ता है तो हमारी कैलकुलेशन में। अगर हम कोई उल्टी सीधी ऐसी सरफेस मान लें जिसका एरिया हम कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे तो हमारे लिए कैलकुलेशन टफ हो जाएगी। दूसरी बात, हमने सिलेंडर को फाइनाइट लेंथ का माना जबकि पूरा वायर एक इनफाइनाइट लेंथ का है, लेकिन इस एक्सप्रेशन में कहीं पर भी लेंथ आई ही नहीं है। इसका मतलब है हमारे डेरिवेशन के करने के तरीके में हमने जो गॉसियन सरफेस मानी उसके एनक्लोज चार्ज को लेकर हमने एनालिसिस किया और एनालिसिस में कहीं पर भी एल नहीं आया। इसका मतलब है जो बाहर चार्ज था, जो वायर पर था, उसकी वजह से फील्ड तो हमने निकाला, लेकिन हमारे एनालिसिस में बाहर वाले चार्ज की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो यहाँ पर हम ये समझ सकते हैं कि हमारे पास जो वायर था वो इनफाइनाइट लेंथ का वायर था, लेकिन हमने जो गॉसियन सरफेस मानी वो सरफेस एक सिलेंडर मानी और वो सिलेंडर एक फाइनाइट लेंथ का सिलेंडर था, और हमने जिस चार्ज को यूज़ किया वो सिर्फ अंदर वाले चार्ज थे, मीन्स एनक्लोज चार्ज। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जिस P point पर हमने Electric Field निकाला, ये Electric Field तो रिजल्टेंट Electric Field ही आया है। रिजल्टेंट फील्ड का मतलब है ये बाहर वाले चार्ज का भी है और ये अंदर वाले चार्ज की तरफ ही है, लेकिन एनालिसिस करते समय हमने सिर्फ वो चार्ज ही यूज़ किया जो चार्ज गॉसियन सरफेस के अंदर था, मीन्स एनक्लोज चार्ज। यहाँ पर अगर इस पॉजिटिव चार्ज की जगह हम नेगेटिव चार्ज मानते तो उससे सिर्फ एक फ़र्क पड़ता, Electric Field की डायरेक्शन इनवर्ड होती, बाकी ये पूरा डेरिवेशन सेम ऐसा ही रहता। तो ये था हमारा गॉस थ्योरम का एक एप्लीकेशन। अब हम आते हैं Gauss's Law की नेक्स्ट एप्लीकेशन पर, और नेक्स्ट एप्लीकेशन है electric field due to an infinite non-conducting thin plane sheet of charge. पहले ये समझते हैं कि ये चीज़ क्या है।
Sheet of charge, जिस तरह से हम किसी मेटल शीट की या ग्लास शीट की या पेपर शीट की बात करते हैं तो यहाँ पर चार्ज की एक शीट है। तो यहाँ एक डायग्राम मैं बनाने जा रहा हूँ जिसमें एक शीट है लेकिन वो सिर्फ चार्ज से बनी हुई है। तो ये हमारे पास एक शीट बन गई। यहाँ पर हमने पॉजिटिव चार्ज ही इसमें लिए हुए हैं। जनरली हम सब जगह पॉजिटिव ही लेते हैं, तो हमने यहाँ पर पॉजिटिव ले लिया है। ये शीट का साइड व्यू है। अगर इसको बिल्कुल इस किनारे की तरफ से देखेंगे तो ये शीट हमें सामने से एक लाइन जैसी नज़र आएगी और जो पॉजिटिव चार्ज हैं वो हमें इस तरह से इस लाइन के अलोंग दिखाई देंगे। तो ये है इसका साइड व्यू। एक वर्ड यहाँ पर लिखा है non-conducting. अगर हम ये मानते ये मेटल जैसी कोई चीज़ होती तो मेटल जैसी चीज़ों में तो चार्ज हमेशा फ्लो हो सकता है, वो एक जगह से दूसरी जगह पर जा सकता है। तो ऐसे केस में ये चार्ज इस जगह पर कैसे रुका रहेगा? इसलिए हमने पहले ही माना हुआ है ये non-conducting शीट है, मीन्स चार्ज जहाँ पर हमने रखा वो चार्ज वहीं पर रखा रहेगा। एक वर्ड लिखा हुआ है इनफाइनाइट, और अब हम जानते हैं इनफाइनाइट होने का मतलब ये हुआ यहाँ पर सुपरपोजिशन प्रिंसिपल लगाकर Electric Field निकालना एक टफ टास्क है, तो हम यहाँ Gauss's Law ही काम में लेंगे। अब आते हैं डेरिवेशन के आगे पार्ट पर। अब हमें एक ऑब्जर्वेशन पॉइंट मानना है जो कि हमें क्वेश्चन में दिया जाएगा। तो मान लेते हैं ऑब्जर्वेशन पॉइंट है ये P, और जिसकी इस सरफेस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है L। इसी P को अगर हम यहाँ बनाना चाहेंगे तो यहाँ पर भी L distance पर हम एक पॉइंट मान लेते हैं। अब हमने जो स्टेप सीखे हैं उस स्टेप के अकॉर्डिंग हमें एक ऐसी क्लोज सरफेस बनानी है जो P point से पास हो और इस तरह से बने कि वो इन चार्ज को एनक्लोज भी कर ले। और ये हम अब पिछले डेरिवेशन में समझ चुके हैं कि हमें इनफाइनाइट क्लोज सरफेस मानने की ज़रूरत नहीं है। हम कोई ऐसी सरफेस मानेंगे जो P point से पास हो और इस चार्ज शीट का एक पोर्शन उस क्लोज सरफेस के अंदर बंद भी हो जाए। तो हम यहाँ पर मान लेते हैं एक सिलेंडर। इस तरह से हम एक सिलेंडर मान लेते हैं। सिलेंडर का एक पोर्शन ये है और बाकी बाहर निकला हुआ है, और इस सिलेंडर का एक साइड जो है वो इस तरह से बनाया है कि P point उस साइड पर आ गया है। इस तरह से हमने एक सिलेंडर बना लिया है। ये सिलेंडर का फ्लैट पोर्शन है और ये इसका कर्व सरफेस है। अब हम ये जानते हैं हमें यहाँ पर Gauss's Law इस्तेमाल करना है, तो एक बार हम Gauss's Law को नोट कर लेते हैं। तो ये है हमारा Gauss's Law.
इसमें जो ये स्केलर प्रोडक्ट है इसको हम थोड़ा सा एक्सपेंड कर दें तो ये होगा E D S cos theta, जहाँ पर ये थीटा है Electric Field और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल। तो यहाँ पर हमें पहले Electric Field बनाना होगा जिससे कि हम एंगल की बात कर सकें। पॉजिटिव चार्ज है तो Electric Field लाइन इस तरह से बनेगी, these are outward normal. ये Electric Field लाइन हमने उस क्लोज सरफेस से पास करा दी। यही डायग्राम यहाँ पर भी बनाएंगे तो ये डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा, फील्ड लाइन शीट से निकलती हुई और बाहर की तरफ जाती हुई। लेकिन पॉजिटिव चार्ज की फील्ड लाइन तो चारों तरफ निकलती हैं, it means ये पीछे की तरफ भी निकलेंगी। और इसी तरह से ऐसी ही फील्ड लाइन हमें यहाँ पर भी पीछे की तरफ माननी पड़ेंगी। अब एक सवाल हमारे मन में आना चाहिए, ये गॉसियन सरफेस तो ऐसी है कि जो चार्ज एनक्लोज कर दे और E dot D S flux है जो इस सरफेस से निकलने वाला है, और ये वाले चार्ज जो कि एनक्लोज्ड होने चाहिए, इन चार्ज का एक फ्लक्स ऐसा है जो कि सरफेस से बाहर निकल रहा है और सरफेस वहाँ पर है ही नहीं। इसका मतलब है ये सरफेस अधूरी सरफेस है। ये सरफेस ऐसी होनी चाहिए कि कम से कम एनक्लोज्ड चार्ज का सारा फ्लक्स इसी सरफेस से पास हो। यहाँ पर साइड व्यू वाले डायग्राम में अगर हम इस सरफेस को बनाएंगे तो इस तरह से बनेगी और हम देख सकते हैं एक फ्लक्स का ये पोर्शन तो यहाँ पर आ गया है, लेकिन जो पीछे वाला पोर्शन है वो हमारी सरफेस से बाहर निकल गया है। लेकिन हमें ये फ्लक्स एनक्लोज सरफेस से ही लेना चाहिए, जैसा कि Gauss's Law में कहा जाता है। तो हम यहाँ एक काम कर सकते हैं, जिस तरह से P point हमने यहाँ माना है तो इस P point को तो हम पीछे भी मान सकते थे, और अगर ये P point यहाँ होता तो हमें इस सरफेस को थोड़ा पीछे की तरफ एक्सटेंड करके हम इस सिलेंडर को थोड़ा और बड़ा बना लेते। ये डिस्टेंस भी इसकी L हो जाती और आगे वाली डिस्टेंस भी L होती, तो उस केस में सिलेंडर बन जाता 2L length का एक सिलेंडर, और उस केस में जितना भी फ्लक्स यहाँ से निकल रहा है वो हमारी अज्यूम्ड गॉसियन सरफेस से ही निकल रहा होता। तो हमारे केस में एग्जैक्ट गॉसियन सरफेस होना चाहिए एक सिलेंडर जिसकी लेंथ 2L है। इस बात को हम नोट कर लेते हैं। Here Gaussian surface is a cylinder of length 2L। तो यहाँ हमें एक बात समझ में आती है, गॉसियन सरफेस मानते समय हमें ये बात ध्यान रखनी है कि जिस चार्ज को हम उस सरफेस के अंदर एनक्लोज करने वाले हैं उसका पूरा का पूरा फ्लक्स उस गॉसियन सरफेस को क्रॉस कर कर ही निकले। अगर कोई फ्लक्स छूट गया है तो इसका मतलब है हमारी गॉसियन सरफेस सही सरफेस नहीं है। एक शब्द मैं बार-बार यूज़ कर रहा हूँ, गॉसियन सरफेस, ये वास्तव में उस एनक्लोज सरफेस के लिए ही यूज़ किया हुआ टर्म है। क्योंकि ये लॉ गॉस लॉ है इसलिए इसको हम गॉसियन सरफेस बोल देते हैं। यहाँ पर हम सिलेंडर की रेडियस भी मान सकते हैं और हम इस बाहर वाले एरिया को डायरेक्ट भी मान सकते हैं। तो मान लेते हैं ये जो फ्लैट सर्कल है इसका एरिया ए है, तो ज़रूरत पड़ने पर हम इस एरिया को ए लिख लेंगे। अब हम देखते हैं कि Electric Field और एरिया दोनों हम बना चुके हैं, तो एंगल की पोजीशन क्या है, कहाँ पर कितना एंगल है, इस चीज़ को चेक करते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं अगर हम इस फ्लैट सर्कल पर आते हैं तो यहाँ पर हमने कोई छोटा सा एरिया एलिमेंट माना तो इसका एरिया वेक्टर बाहर की तरफ होगा और Electric Field ऑलरेडी बाहर की तरफ है, तो इस केस में थीटा की वैल्यू 0 डिग्री होगी क्योंकि दोनों वेक्टर पैरेलल हैं। इसी तरह से इस पीछे की सरफेस पर भी अगर कोई एरिया वेक्टर मानते तो वो आउटवर्ड होता लेकिन पीछे की तरफ होता, और अगर यहाँ Electric Field की बात करते हैं तो Electric Field भी बाहर की तरफ है, तो इस केस में थीटा यहाँ पर भी 0 डिग्री होगा। अगर हम बात करते हैं कर्व सरफेस पर, कर्व सरफेस का मतलब है इस पोर्शन पे, साइड व्यू पे जाएंगे तो इस पोर्शन पे हम यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर अगर एरिया वेक्टर ड्रॉ करते तो वो एरिया ऊपर की तरफ होता इस तरह से, और लेकिन जब Electric Field की बात करते हैं तो Electric Field तो पैरेलल नीचे की तरफ ऐसे होता क्योंकि सरफेस से Electric Field हमेशा दूर की तरफ है। तो यहाँ इस केस में थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो जाएगी। तो यहाँ पर भी हम देख सकते हैं तीन अलग-अलग एरिया है, पहला एरिया नंबर 1, दूसरा एरिया नंबर 2, ये दोनों एरिया ऐसे हैं जहाँ पर थीटा 0 है, और तीसरा है ये कर्व सरफेस एरिया नंबर 3, और यहाँ पर थीटा की वैल्यू 90 है। हम इस गॉस लॉ को तीन अलग-अलग एरिया के पॉइंट ऑफ व्यू से ब्रेक कर लेते हैं। E D S cos theta integration surface number 1। अब इस इंटीग्रेशन पर हमें इस तरह का सर्कल लगाने की ज़रूरत नहीं है because this flat circle is open, it is not a close surface. Second area E D S cos theta and third area is E D S cos theta and right hand side में है Q enclose upon epsilon naught. First surface पर थीटा की वैल्यू 0 डिग्री है तो ये एक्सप्रेशन होगा E integration over D S surface number 1। Second surface पर भी थीटा की वैल्यू ज़ीरो डिग्री है, जैसा कि इस फ्लैट सरफेस पर हमने देखा है, तो ये भी हो जाएगा E integration of D S second surface के लिए। और थर्ड सरफेस पर थीटा की वैल्यू 90 डिग्री है, इसलिए कॉस 90 की वैल्यू ज़ीरो होगी और ये एक्सप्रेशन ज़ीरो हो जाएगा। अब हमारे सामने समस्या है एनक्लोज्ड चार्ज कितना है। तो पहले हम देखते हैं एनक्लोज्ड चार्ज है कहाँ पर। एनक्लोज्ड चार्ज है सिर्फ इस डिस्क पर जो कि इस सिलेंडर के अंदर बंद है, और हम जानते हैं ऐसे केस में हम चार्ज नहीं मान सकते, लेकिन हम चार्ज को डेंसिटी की फॉर्म में मानते हैं। तो मान लिया यहाँ पर सरफेस चार्ज डेंसिटी है सिग्मा। पिछली बार एक वायर होने की वजह से हमने लीनियर चार्ज डेंसिटी मानी थी, लेकिन यहाँ पर तो एरिया है, इसलिए हमने यहाँ पर सरफेस चार्ज डेंसिटी मानी। तो हम ये कह सकते हैं ये डेंसिटी है यूनिट एरिया का चार्ज, लेकिन हमारे पास जो एरिया अंदर है उसकी वैल्यू है ए, तो टोटल चार्ज होगा सिग्मा इंटू ए, क्योंकि यूनिट एरिया के लिए जो चार्ज है अगर वो सिग्मा है तो ए एरिया के लिए जो चार्ज होगा उसकी वैल्यू सिग्मा इंटू ए होनी चाहिए। इस वजह से हम चार्ज एनक्लोज की जगह सिग्मा इंटू ए लिख लेते हैं। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। इंटीग्रेशन ओवर डी एस, ये बेसिकली उस पूरे एरिया की वैल्यू है जो कि एक फ्लैट सर्कल है, तो उसका एरिया तो हमने ए माना हुआ है। इसी तरह से सेकंड एक्सप्रेशन में भी ए हो जाएगा और ये आ जाएगा sigma A upon epsilon naught. इसको थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं। This is two E A is equal to sigma A upon epsilon naught, और final expression for electric field is sigma upon two epsilon naught. This is the expression for a sheet of charge at any point P. इस एक्सप्रेशन को जब हम देखते हैं तो हमें कुछ चीज़ें पता चलती हैं। पहली बात, एक infinite sheet of charge की वजह से Electric Field निकालते हैं। उस Electric Field में हम नोट करते हैं ऑब्जर्वेशन पॉइंट P था और वो L distance पर था, लेकिन इस एक्सप्रेशन में L नहीं है। It means electric field due to infinite sheet is distance independent. Means हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो ऑब्जर्वेशन पॉइंट L distance पर है या टू एल डिस्टेंस पर है। सेकंड चीज, जो सरफेस हमने मानी उस सरफेस को हमने सिलेंडर माना, लेकिन इस एक्सप्रेशन में कहीं पर सिलेंडर का कोई भी वेरिएबल नहीं है, ना कहीं सिलेंडर का एरिया यहाँ पर आया है, ना कहीं सिलेंडर की लेंथ यहाँ पर आई है। मीन्स गॉस लॉ इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि गॉसियन सरफेस जो हमने मानी है वो किस शेप की है या किस साइज़ की है। यहाँ पर एक बात है जिसको हम सोच सकते हैं कि क्या कोई और सरफेस हो सकती थी जिसको हम मानते तो भी ये एक्सप्रेशन आ जाता। तो हम यहाँ कह सकते हैं सिलेंडर के अलावा भी हम यहाँ पर इस तरह की सरफेसेस मान सकते हैं। अगर हम इसको एक रेक्टेंगल मान लेते या स्क्वायर मान लेते और इस स्क्वायर से ही पूरी क्लोज सरफेस बना लेते इस तरह से, और P point इसके आउटर एरिया पर होता है यहाँ पर, और ऐसी ही सरफेस पीछे की तरफ एक्सटेंड करते और पीछे भी बना लेते, उस केस में भी हम देख सकते हैं अगर हमने इस एरिया को A माना होता तो ये डेरिवेशन तब भी हो सकता था। लेकिन चूँकि रिजल्ट में ना तो सरफेस की शेप से हमें कोई लेना देना है, ना सरफेस एरिया से, ना उसकी लेंथ से, तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हम एक सिलेंडर से ये डेरिवेशन करते हैं या एक पैरेलल पाइप से, Electric Field हमेशा सेम ही आता है। यहाँ हम फिर से इस बात को भी रिकॉल कर सकते हैं, क्लोज सरफेस के अंदर जितने चार्ज हैं उसके बाहर भी कुछ चार्ज हैं, लेकिन जो Electric Field आया है वो अंदर और बाहर दोनों का रिजल्टेंट है, लेकिन हमने एनालिसिस में सिर्फ अंदर वाला चार्ज ही काम में लिया है, बाहर वाले चार्ज को हमने इग्नोर कर दिया है। अब हम देखते हैं क्या होता अगर ये जो शीट है वो एक थिक शीट होती। एक डायग्राम बनाते हैं जिसमें इस शीट की थिकनेस को हम शो करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने एक शीट बनाई है जो कि थिक शीट है और इस शीट की जो थिकनेस है मान लेते हैं वो टी है। हमारे केस में हमने एक शीट ली है चार्ज की जो कि राइट हैंड साइड में है, इसको मैं शीट नंबर वन मान लेता हूँ। लेकिन यहाँ पर जो थिक शीट है तो उसमें एक सेकंड सरफेस भी है जो कि शीट नंबर टू को रिप्रेजेंट कर रही है और उस पर भी चार्ज हमने दे रखे होते हैं। यहाँ पर दो अलग-अलग थिन शीट हैं, तो इस केस में अगर किसी P point पर हम Electric Field निकालना चाहेंगे तो वो Electric Field दो अलग-अलग शीट की वजह से आएगा। पहला Electric Field आएगा शीट नंबर वन की वजह से, प्लस दूसरा Electric Field आएगा शीट नंबर टू की वजह से। ये हम जान चुके हैं कि शीट की वजह से निकलने वाला Electric Field डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता। तो अगर इस P point की लेंथ पहली शीट से L होती तो दूसरी शीट से वो होती L plus T, लेकिन हमें तो डिस्टेंस से कोई लेना देना है ही नहीं। दोनों Electric Field को उसकी डायरेक्शन ध्यान में रखते हुए टोटल करेंगे। तो पहली शीट की वजह से Electric Field आता है sigma upon two epsilon naught, जो कि अभी हम डेरिवेशन में निकाल चुके हैं, और दूसरी शीट की वजह से आता है sigma upon two epsilon naught, और दोनों को चार्ज पॉजिटिव है तो इसका मतलब है दोनों का electric field right hand side direction में होगा और टोटल Electric Field आ जाएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not.
और इस तरह से एक थिक शीट के लिए भी हम Electric Field कैलकुलेट कर सकते हैं। जिस तरह से हमने थिक शीट का एनालिसिस किया और ये माना वहाँ पर दो अलग-अलग इनफाइनाइट थिन शीट हैं, सोचिए अगर दो शीट ही होती तो क्या होता। तो इस केस में हम उन शीट पर अलग-अलग चार्ज भी मान सकते थे। फॉर एग्जाम्पल मान लिया एक शीट है ये जिसका नंबर है फर्स्ट, दूसरी शीट है ये जिसका नंबर है सेकंड। यहाँ पर तीन अलग-अलग रीजन हम मान लेते हैं, region number 1, region number 2 और रीजन नंबर 3। इन तीनों के Electric Field के नाम भी हम रख लेते हैं, this is E one, this is E two and this is E three. अब हम सबसे पहले मानते हैं अगर इन दोनों प्लेट्स पर सेम चार्ज होता, पहली वाली प्लेट पर भी पॉजिटिव चार्ज और दूसरी वाली प्लेट पर भी पॉजिटिव चार्ज होता, तो हम देख सकते हैं कोई पॉइंट अगर फर्स्ट रीजन में होता तो दोनों Electric Field सेम डायरेक्शन में होते जिनकी डायरेक्शन लेफ्ट की साइड होती, और नेट फील्ड यहाँ पर आता सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. अगर नंबर 3 पर निकालते और पॉइंट यहाँ पर होता तब भी electric field right hand side direction में होता, सेम होता तो ऐड हो जाता और रिजल्ट आता सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. लेकिन अगर पॉइंट बीच में होता तो फर्स्ट वाली प्लेट की वजह से Electric Field होता away from the plate toward right, और सेकंड प्लेट की वजह से होता away from the plate means toward left, और टोटल फील्ड आता sigma upon two epsilon naught पहली प्लेट की वजह से, sigma upon two epsilon naught दूसरी प्लेट की वजह से, लेकिन दोनों के साइन अपोजिट होते और रिजल्टेंट Electric Field आता जीरो। तो इन प्लेट के सेंटर पर Electric Field जीरो होता। लेकिन अगर इन प्लेट्स पर जो चार्ज होता वो अपोजिट होता, मीन्स पहली प्लेट पर चार्ज पॉजिटिव और दूसरी प्लेट पर चार्ज नेगेटिव होता, तो ये रिजल्ट बिल्कुल बदल जाता। पहले रीजन में अगर यहाँ पर कोई ऑब्जर्वेशन पॉइंट मानते तो पहली प्लेट की वजह से Electric Field होता अवे और सेकंड प्लेट की वजह से Electric Field होता टुवर्ड द प्लेट। मीन्स यहाँ पर ये दोनों Electric Field एक दूसरे के अपोजिट हैं, इसलिए इस रीजन में Electric Field जीरो होता। इसी तरह से रीजन नंबर थर्ड में सेकंड प्लेट की वजह से Electric Field होता अट्रैक्टिव, फर्स्ट प्लेट की वजह से Electric Field होता रिपल्सिव, और यहाँ पर भी टोटल Electric Field जीरो होता। लेकिन इन प्लेट्स के बीच में जहाँ पर रीजन नंबर 2 है, इस पॉजिटिव प्लेट की वजह से Electric Field होता टुवर्ड राइट, और नेगेटिव प्लेट की वजह से अट्रैक्टिव Electric Field होता और वो होता टुवर्ड राइट, और दोनों ऐड हो जाते और रिजल्टेंट Electric Field निकलता सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो इस तरह से अगर हमारे पास कोई थिन शीट्स होती तो हमें अलग-अलग चार्ज डेंसिटी के अकॉर्डिंग उनका रिजल्ट निकालना पड़ता। अगर ये चार्ज डेंसिटीज़ अलग-अलग होती, मीन्स एक सिग्मा वन एक सिग्मा टू इस तरह की होती, तो फिर इनके एक्सप्रेशन भी उसी तरह से आते, sigma one upon two epsilon naught plus sigma two upon two epsilon naught, इस तरह से। अगर सेम होता तो हम इस तरह से अपने रिजल्ट्स को अचीव कर सकते हैं।